लोकसभा चुनाव में एक साल से कम का समय बचा है, जहां एक ओर बीजेपी अपने राज्य स्तर की इकाई को मजबूत करने में लगी है, तो वहीं दूसरी तरफ Congress राज्य इकाइयों में जूतम पैजार मची है। पांच में से चार राज्य गंवाने के बाद भी Congress का केंद्रीय नेतृत्व राज्य Congress में फैली गुटबाजी शांत नहीं कर पा रहा। ताजा बवाल पंजाब Congress में हो गया। पंजाब Congress के नेता एक दूसरे को धूल धरसित करने में लगे हुए हैं। अभी ये विवाद पंजाब तक सीमित था, लेकिन अब ये मनमुटाव दिल्ली तक पहुंच गया है। Rahul Gandhi के सामने ही पंजाब Congress के नेता भिड़ गए हैं। नवजोत सिंह Sidhu की वजह से पंजाब Congress में खलबली मची हुई है। बवाल इतना बढ़ गया है कि Congress के एक गुट ने Congress के नेता नवजोत सिंह Sidhu और उनकी पत्नी के खिलाफ प्रदर्शन कर उनका पुतला फूंक दिया। Congress वर्करों ने नवजोत सिंह Sidhu पर पार्टी विरोधी बयानबाजी करने और पार्टी को नुकसान पहुंचाने का आरोप लगाया। आखिर Sidhu ने क्या कर दिया जिससे पार्टी में इतना हड़कंप मच गया और पार्टी के नेताओं ने Sidhu को पार्टी से बाहर करने तक की मांग कर डाली, और कैसे Rahul Gandhi के सामने ही पंजाब Congress के नेता भिड़ गए, चलिए बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। Congress से अलग रैली करने पर घिरे हुए नवजोत सिंह Sidhu की अब Rahul Gandhi के सामने भी शिकायत हुई है। पंजाब में लोकसभा चुनाव की रणनीति को लेकर मीटिंग हुई तो इस बारे में भी Pratap Singh Bajwa समेत कई नेताओं ने बात की। इन नेताओं ने कहा कि हमें गठबंधन के मसले पर आगे नहीं बढ़ना चाहिए। इसके अलावा अनुशासनहीनता भी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पार्टी नेताओं ने कहा, हमें 2022 के विधानसभा चुनाव में भी अनुशासनहीनता की कीमत चुकानी पड़ी थी। ये मसला तब उठा है जब नवजोत सिंह Sidhu ने पिछले दिनों जीतेगा पंजाब रैली की थी। इस रैली में Congress का कोई नेता नहीं आया था। इसके अलावा ही मंच से नवजोत सिंह Sidhu ने पूर्व सीएम चरणजीत सिंह चन्नी और कई अन्य नेताओं पर तीखे बाण चलाए थे। इस पर पार्टी महासचिव केसी वेणुगोपाल ने कहा कि प्रदेश अध्यक्ष और नेता विपक्ष को ही मीडिया में पार्टी के मसलों पर राय रखने का अधिकार है। इस तरह उन्होंने नवजोत सिंह Sidhu को मर्यादा याद दिला दी। इस मीटिंग में प्रदेश अध्यक्ष अमरिंदर राजा वड़िंग ने ये कहा कि हमें टिकटों का ऐलान चुनाव से दो या तीन महीने पहले ही करना होगा, तभी उम्मीदवारों को चुनाव की तैयारी के लिए पूरा वक्त मिलेगा। खबरों के मुताबिक इस मीटिंग में पंजाब Congress के नेताओं ने Rahul Gandhi के सामने बैठकर नवजोत सिंह Sidhu की शिकायत की और कहा कि एक्शन तो लेना ही होगा। आपको बता दें, इस मीटिंग में Pratap Singh Bajwa और चरणजीत सिंह चन्नी समेत कई नेताओं ने आम आदमी पार्टी से गठबंधन का भी विरोध किया। मीटिंग में कुल 40 लीडर मौजूद थे, जिनमें से 13 ने मुखरता के साथ कहा कि हमें गठबंधन से बचना चाहिए। इन नेताओं का कहना था कि जमीनी कार्यकर्ता भी इसके खिलाफ हैं। नेताओं का कहना था कि आम आदमी पार्टी सरकार बदले की कार्रवाई हमारे लोगों पर कर रही है, ऐसी स्थिति में हमें उससे हाथ नहीं मिलाना चाहिए। हालांकि नवजोत सिंह Sidhu और कुछ अन्य सांसदों ने गठबंधन के पक्ष में राय रखी थी। इस पर Rahul Gandhi और खड़गे ने नेताओं को भरोसा दिलाया और, और पंजाब पर आखिरी फैसला लेने से पहले आप लोगों की राय जरूर ली जाएगी, ये कहा। आधुनिक हो चुकी राजनीति में अभी Congress अपनी पुरानी चाल के हिसाब से ही चल रही है, जो उसको बड़ा पॉलिटिकल डेंट दे सकता है। तो देखा आपने कैसे Sidhu को लेकर Congress में खलबली मची हुई है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।